नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में एक वीर योद्धा लचित बोरफूकन के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए, बहुत कम जानकारी या फिर कहें बहुत कम लोगों को इनके बारे में पता होता है। एक छोटा सा प्रयास किया जा रहा है कि ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी सारे लोगों तक पहुंचे और इनके बारे में जाने ये कितने वीर योद्धा थे, इन्होंने मुगलों को कैसे रोका था, जो यहाँ पर युद्ध हुआ था, सारी चीज़ें जो है वो इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो यहाँ पर लचित बोरफूकन जी के बारे में आप जो है जितना हो सके ये वीडियो शेयर करिए ताकि लोगों को इनके बारे में पता चले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि अभी हाल ही में क्या हुआ है, हमारे देश के जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा शुक्रवार को गुवाहाटी में 17वीं शताब्दी के एक महान और वीर योद्धा लचित बोरफूकन की 400वीं जयंती समारोह का उद्घाटन किया गया है। क्लियर, यहाँ पे इसका ध्यान रखना। अभी हम बात करेंगे कि ahom, ahom साम्राज्य क्या है, इनकी स्थापना किसने की थी, यहाँ पर युद्ध कैसे लड़े गए थे, तो सारी चीज़ें जो है वो धीरे-धीरे करके इस वीडियो में आपके सामने आती रहेंगी। और इससे पहले क्या था, प्रधानमंत्री जी ने 17वीं शताब्दी के ahom साम्राज्य के सेनापति लचित बोरफूकन को भारत की आत्मनिर्भर सेना का प्रतीक कहा था। क्लियर, इन चीज़ों का ध्यान रखना है। अभी आप लोगों के बारे में इनके लचित बोरफूकन इतने महान थे, इनके ऊपर एक मेडल भी है हमारे देश में, तो वो कहाँ पर है, थोड़ा बहुत आपको पेशेंस बना के रखना होगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, इनके बारे में थोड़ा बहुत हम जान लेते हैं कि लचित बोरफूकन जी कौन थे। लचित बोरफूकन का जन्म जो था वो 24 नवंबर 1682 के अंदर हुआ था और इन्होंने 1671 में एक saraighat का एक युद्ध लड़ा था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस युद्ध में इन्होंने मुगलों की सेना को हरा दिया था और उनको पीछे हटाया था इन्होंने। क्लियर यहाँ पे। और बहुत ज़्यादा एक समझदार, बहुत एक दूरदर्शी एक नेता थे, एक तरीके से कह सकते हैं सेनापति थे ये, नेता नहीं एक सेनापति थे। और ये जो आप ये इनके हाथ में जो तलवार देख रहे हैं, ये ahom के राजा ने इनको दी थी, सोने की एक तलवार थी, मुगलों को मारने के लिए दी थी। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जब मुगलों का आक्रमण हुआ था, यहाँ पर ये brahmaputra नदी के ऊपर लड़ रहे थे, यहाँ क्या था कि इनको उस वक्त बुखार था, बहुत ज़्यादा बीमार थे, और तब भी ये युद्ध में लड़ने गए। अपने लोगों को इन्होंने इतना ज़्यादा मोटिवेट किया कि जो लोग, जो सेना जो थी, ahom साम्राज्य की जो सेना थी वो वापस आ रही थी, इनके इस कदम से कि भाई बीमार होने के बावजूद भी ये लड़ने जा रहे हैं, और कहा था कि मैंने जो अपने राजा से जो वादा किया है और जो मेरा काम है मैं उससे निभाने जा रहा हूं, भले ही इसके अंदर मेरी जान क्यों ना चली जाए, चाहे mughal मुझे गिरफ्तार क्यों ना कर ले, लेकिन मैं अपना काम जरूर निभाऊंगा। और इनके इस कदम से जो जो बाकी के जो सेना थी इनके साथ चल पड़ी थी, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने क्या किया, भारतीय नौसैनिक शक्ति को मजबूत करने, अंतर्देशीय जल परिवहन को पुनर्जीवित करने और नौसेना की रणनीति से जुड़े बुनियादी ढांचों के निर्माण में प्रेरणा दी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन्होंने उस वक्त सेना को बहुत ज़्यादा सुधारा भी था, बहुत बढ़िया कदम भी इन्होंने उठाए थे।
खैर, ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है एक तरीके की। एनडीए यानी नेशनल डिफेंस एकेडमी में सर्वश्रेष्ठ कैडेट जो वहां पर एक पुरस्कार या फिर एक मेडल दिया जाता है वो लचित बोरफूकन स्वर्ण पदक है। बहुत एक ये एक एग्जाम में पूछे जाने वाली इंफॉर्मेशन और साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि लचित बोरफूकन जी कौन है। इस पदक को रक्षाकर्मियों हेतु borphukan की वीरता से प्रेरणा लेने और उनके बलिदान का अनुसरण करने के लिए 1999 में इसको स्थापित किया गया था। 25 अप्रैल 1672 को इनका निधन हो गया था। तो यहाँ पर ये मैंने आप लोगों को बता दिया है कि कितने महान थे, बीमार होने के बावजूद भी ये आगे लड़ने गए थे। और यहाँ पर अब ahom साम्राज्य के बारे में बात करें या फिर सबसे पहले बात करें कि saraighat का युद्ध। देखिए, saraighat का युद्ध जो था वो 1671 में लड़ा गया था। इनकी मृत्यु कब होती है? 1672 में। कोई युद्ध में लड़ने के कारण नहीं हुई थी, इसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो युद्ध जीत गए थे, mughal सेना को पीछे हटा दिया था इन्होंने। तो guwahati में देखिए brahmaputra आप देखेंगे ना, असम है, ये असम के अंदर क्या था, guwahati ऊपर अरुणाचल प्रदेश से आती है तो यहाँ पर असम पड़ता है। तो असम में जो guwahati है, guwahati के एरिया में जो brahmaputra की जो चौड़ाई है वो लगभग एक किलोमीटर रह जाती है। बाकी जगह अगर आप brahmaputra की नदी की अगर आप चौड़ाई को मापें तो लगभग छह से, छह से सात किलोमीटर के लगभग जो है वो एक चौड़ाई पड़ती है brahmaputra की। लेकिन यहाँ पर guwahati के एरिया में जो है वो brahmaputra की जो चौड़ाई है वो एक किलोमीटर ही पड़ी थी। इस करके ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लोकेशन मानी गई थी कि यहाँ पर युद्ध जो है वो लड़ा जाए, तो इसलिए यहाँ युद्ध लड़ा गया था। और इसे एक नदी पर होने वाले सबसे बड़ी नौसैनिक लड़ाई के रूप में माना जाता है, क्योंकि ये नदी के ऊपर भी लड़ा गया था, मतलब जहाजें थी, जहाज के ऊपर ही लड़ा जा रहा था, साथ साथ ये जमीन के ऊपर भी लड़ा गया था ये युद्ध। क्लियर। अब ahom साम्राज्य के बारे में बात करें, देखिए ahom साम्राज्य के जो संस्थापक थे चोलुंग सुकुफा थे। ये तेरहवीं शताब्दी में ये बर्मा से आए थे। बर्मा जो आपको पता है कि म्यांमार, म्यांमार के पूर्वी भाग से, पश्चिमी भाग से नहीं, पूर्वी भाग से म्यांमार से आए थे। ये असम में आके रहने लगे थे और यहाँ पर इन्होंने ahom साम्राज्य का स्थापना की थी। लगभग छह शताब्दी यानी 600 साल तक यहाँ पर इनका राज रहा था। और फिर यहाँ पर बर्मा की तरफ से और ईस्ट इंडिया कंपनी दोनों ने है यहाँ पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था। बर्मा ने यहाँ पर युद्ध में बहुत बार अटैक किया था, जो है वो हम ahom साम्राज्य यहाँ पर इनके पतन होना स्टार्ट हो गया था। तो 1826 में याडुबू की संधि तक, मतलब यहाँ तक ये रहे थे और आप कह सकते हैं कि याडुबू की संधि होने तक यहाँ पर इनका पतन हो चुका था ahom साम्राज्य का। अब राजनीतिक व्यवस्थाएं अगर बारे में थोड़ी बहुत हम जानें तो अहोमों ने भुइया की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था को समाप्त कर एक नया राज्य बनाया था। ahom राज्य बंधुआ मजदूरों के ऊपर निर्भर था, बंधुआ मजदूर यानी फोर्स लेबर। और राज्य में इस प्रकार की मजदूरी करने वालों को क्या कहा जाता था? पाइक कहा जाता था। अब समाज कैसा था भाई? देखिए ahom साम्राज्य में ये ahom जो थे वो अपने आप को एक तरीके से जो बर्मा से आए थे तो हिंदू नहीं कहते थे, लेकिन यहाँ पर जब उन्होंने आके देखा कि ऐसा तो नहीं था कि बर्मा से आके इन्होंने बहुत सारे लोग लेके आए थे, नहीं, बहुत कम आए थे, तब यहाँ पर इन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित किया था। और धीरे धीरे जब इनको लगा कि यहाँ पर जो लोग हैं वो हिंदू हैं, तो इन्होंने अपने हिंदू को ही, हिंदुत्व को ही अपना इन्होंने अपना लिया था, हिंदू धर्म को अपना लिया था। और फिर ये कहा जाने लगा कि जो ahom जो है वो इंद्रदेव के ही वंशज हैं। तो आप यहाँ पर जाने कि ahom समाज को कुल या खेल में विभाजित किया गया था। एक कुल का सामान्यतः कई गांवों पर नियंत्रण होता था। ahom साम्राज्य के लोग जो अपने आदिवासी देवताओं को पूजा करते थे, फिर भी उन्होंने हिंदू धर्म और असमिया भाषा को स्वीकार किया था। हालांकि ahom राजाओं ने हिंदू धर्म अपनाने के बाद अपनी जो पारंपरिक मान्यताएं हैं उनको पूरी तरह से छोड़ा नहीं था, और फिर भी ये कहा जाने लगा कि ahom जो है वो इंद्रदेव के ही वंशज हैं। ahom लोगों का स्थानीय लोगों के साथ विवाह के चलते क्या हुआ कि उनमें असमिया संस्कृति का आत्मीयता यानी वो मिक्स होने लगी और ऐसी प्रवृत्ति हमें दिखने लगी थी यहाँ पर। अब कला और संस्कृति से रिलेटेड कुछ बातें हो जाएं ahom साम्राज्य से ही। देखिए ahom राज्यों ने क्या किया था, कवियों और विद्वानों को भूमि अनुदान दिया तथा रंगमंच को काफ़ी ज़्यादा इन्होंने प्रोत्साहित किया था। संस्कृति के महत्व संस्कृति के महत्वपूर्ण कृत्यों का स्थानीय भाषाओं में अनुवाद भी करवाया गया था। बुरुजी नामक एक ऐतिहासिक कृत्यों को पहले ahom भाषा में फिर असमिया भाषा में लिखा गया था। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक तरीके से असम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। असम क्या हमारे देश के लिए एक प्रेरणादायक स्रोत है। बहुत लोग जो हैं वो अपने जानते हैं, महाराणा छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में हम जानते हैं, महाराणा प्रताप के बारे में हम जानते हैं। तो ऐसे ही हमें लचित बोरफू-, borphukan जी के बारे में भी हमें जानना चाहिए, ये क्या थे, इन्होंने क्या काम किया था, कितने ये महान थे। क्लियर। अब सैन्य रणनीति के बारे में बात करते हैं ahom साम्राज्य की। देखिए ahom राजा जो थे वो सेना के सर्वोच्च सेनापति हुआ करते थे और युद्ध के समय सेना का नेतृत्व थे जो राजा स्वयं किया करते थे। और पाइक राज्य की मुख्य सेना होती थी। देखिए पाइक जो थी वो दो प्रकार की होती थी, एक होती थी सेवारत, एक होती थी गैर सेवारत। और गैर सेवारत पाइकों ने एक स्थायी मिलिशिया का गठन किया था जिन्हें खेलदार यानी सैन्य आयोजक था उसे उसके द्वारा थोड़े समय में इकट्ठा करवा लिया जाता था। ahom सेना की टुकड़ी में क्या क्या थे, एक पैदल सेना थी, नौ सेना थी, तोपखाने थे, हाथी थे, घुड़सवार थे और यहाँ पर जासूस भी शामिल थे। अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज सुनिए, जब मुगलों का आक्रमण किया था, mughal मुगलों ने आक्रमण कर दिया था तो guwahati की तरफ, तो guwahati से आने का ही एरिया था, तो यहाँ पर जब आक्रमण किया था तो lachit borphukan जी जो थे इन्होंने क्या किया, बड़े ही ये समझदार किस्म के थे, ऐसे समझिए कि इन्होंने कहा कि हम आपसे बातचीत करना चाहते हैं और आप हमसे बातचीत कर लीजिए। एक तरीके से ये इनसे टाइम ले रहे थे यहाँ पर, और ताकि यहाँ पर जब वो एंट्री करें यहाँ पर बैरियर बना सकें, अपने लिए सुरक्षा के लिए काम बढ़ा सकें। तो जब मुगलों को पता चला रही है तुम्हारे साथ टैक्टिक कर रहे हैं, तब इनको बाद में पता चला ये अटैक करने पहुंचते हैं, लेकिन यहाँ पर इनकी हार हो जाती है मुगलों की। तो यहाँ पर इन चीज़ों को ध्यान रखना आपको। युद्ध में इस्तेमाल किए जाने वाले जो मुख्य हथियार थे वो तलवार, भाला, बंदूक, तोप, धनुष और वीर तीर थे। अब ahom राजा युद्ध अभियानों से पहले अपने दुश्मनों को युद्ध रणनीतियों को जानने के लिए, जैसे मैंने कहा ना, शिविरों में जासूस भेजा करते थे कि पता करो कि वो क्या कर रहे हैं, हम उनके अकॉर्डिंग जो है चीज़ों को संभालेंगे। और ahom सैनिकों ने गोरिल्ला युद्ध में काफ़ी ज़्यादा ये एक्सपर्ट थे।
जब स्टार्टिंग में मुगलों ने अटैक किया था, तो मुगलों ने जब अटैक किया था गोरिल्ला युद्ध यहाँ पर लड़ा गया था स्टार्टिंग में। ये सैनिक जो थे दुश्मनों को अपने देश की सीमा में प्रवेश करने देते थे। फिर दोनों तरफ से यहाँ पे अगर बाहर की देश की मतलब दुश्मन आ गए तो यहाँ से जो थे ahom सेना आ गई, यहाँ पीछे से भी ahom सेना आ जाती है और इनको घेर लेती है। क्लियर। अब इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण किले आपको ध्यान रखने हैं कि चमधारा हो गया, saraighat हो गया, शिमलागढ़ हो गया, कलियाबार हो गया, गजली कजली हो गया और पांडु हो गया। और saraighat एक ब्रिज भी है guwahati के अंदर, आप देखेंगे तो ब्रिज भी आप लोगों को मिलेगा। और brahmaputra नदी पर नाव के द्वारा पुल बनाने की तकनीक भी इन्होंने सीखी थी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। मैं इमेज लेके नहीं आ पाया, फिर भी आपको दिखाता हूँ कि आ, मतलब <laughs> समझाने की कोशिश करता हूँ कि जो नाव होती है ना, I hope so ये ऐसे, तो ये जो नाव थी इनको जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के क्या था, ऐसे जोड़ जोड़ के एक ब्रिज बना लिया था। तो ये जो थे वो brahmaputra नदी को पार कर पाए थे। तो इस तरीके से ब्रिज बनाने की इन्होंने कला भी सीखी थी। और इन सब से ऊपर ahom राजाओं ने क्या था, नागरिकों और सैनिकों के बीच में आपसी समझ तथा रईसों के बीच एकता ने हमेशा इनको एक तरीके से मजबूत हथियार के रूप में काम किया है। तो ये तो था थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताने के लिए कि lachit borphukan जी कौन थे, इनका क्या महत्व था, इन्होंने युद्ध जीता था, मुगलों के खिलाफ युद्ध हुआ था और बीमार होने के बावजूद भी ये अपनी सेना का नेतृत्व इन्होंने किया था। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। तो समझ में आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ पीडीएफ जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो देखिए शेयर कर सकते हैं। आपके एक शेयर या फिर सब्सक्राइब या लाइक से मोटिवेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में।